prayagraj के श्रृंगवेरपुर घाट पर दफन शव से कपड़े और लकड़ी हटाए जाने के मामले ने तूल पकड़ लिया है। मामले की गंभीरता को देखते हुए डीएम और डीआईजी prayagraj की ओर से प्रशासन और पुलिस की दो सदस्यीय संयुक्त जांच टीम गठित की गई है। दफन शव पर पड़ी चादरों को हटाने का वीडियो वायरल होने के बाद हड़कंप मच गया था। इस वायरल वीडियो को ट्वीट कर विपक्ष ने राज्य सरकार पर बड़ा हमला बोला था। मामले में हंगामा बढ़ता देख डीएम और डीआईजी prayagraj की तरफ से दो सदस्यीय जांच कमेटी गठित की गई है, जिसमें अपर जिलाधिकारी और एसपी गंगापार शामिल हैं।
कौन ये कर रहा है और किसकी अनुमति से कैसे ये हुआ है। तो इस पर जिलाधिकारी और एसएसपी ने एक ज्वाइंट टीम, एसपी गंगापार और एडीएम रूरल एरिया, उनकी एक ज्वाइंट टीम बैठी है कि ये किस तरह से और क्यों किया गया और इसके पीछे क्या मंशा रही है। ये पूरा का पूरा वाकये पे एक उच्च स्तरीय जांच की जा रही है।
prayagraj के श्रृंगवेरपुर धाम में दफन शवों के ऊपर से चुनरी और लकड़ी हटाने का वीडियो वायरल होने के बाद इस पूरे मामले ने तूल पकड़ लिया है। हम इस वक्त श्रृंगवेरपुर धाम में मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि कुछ दिन पहले जब हमने यहाँ से रिपोर्ट किया था, जो तमाम शव दफन हैं जिनको अभी भी यहाँ पर देखा जा सकता है, उनके ऊपर न सिर्फ चुनरी उनको ओढ़ाई गई थी बल्कि साथ में लकड़ी भी लगाई गई थी ताकि उनकी पहचान हो सके। तो लकड़ियों को आप देख सकते हैं कि यहाँ घाट पर पड़ी हुई हैं और आरोप ये लगाया जा रहा है, तमाम विपक्षी नेता उस वीडियो को ट्वीट करके सरकार पर निशाना साध रहे हैं। दूसरी तरफ इस पूरे मामले के तूल पकड़ने के बाद prayagraj के डीएम और एसएसपी ने एक जांच टीम बैठा दी है। एसपी गंगापार और एडीएम प्रशासन इस पूरे मामले की जांच करेंगे। स्थानीय लोग हैं, उनका कहना है कि चूंकि यहाँ पर पुलिस की तैनाती हो चुकी है, जल पुलिस की तैनाती है, ऐसे में जो लोग यहाँ पर आए थे और उन्होंने जिन लोगों ने यहाँ से चुनरी उठाई वो प्रशासन के ही लोग थे। तो देखना ये होगा कि सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से इस पूरे मामले पर जो जांच बैठाई है उसकी जांच रिपोर्ट में क्या तथ्य सामने आते हैं। prayagraj से वीडियो जर्नलिस्ट विवेक श्रीवास्तव के साथ मानवेंद्र प्रताप सिंह, News State, उत्तर प्रदेश।